नमस्कार किसानसातियो आजकी वीडियों में बात करेंगे बखडियों के आवास के बारे में बखडियों का बढ़ा उनकी घर अरमदायब होना चाहिए जो उन्हें गड्मी में धूप पर साथ में बाड़is सर्दियों में ठंड और जंगली जानवर से बचाे जिआ किसानसाथ्यों बखरीयों का घर जल जमाव से दूर ऊची जगापर हो बखरीयों का आवास उनकी संख्या पर निर्भर करता है एक युवा बखरी के लिए 12 वर्ड-fit की अस्थान जरूरी है और उसके बच्चे मेमनों के लिए 5 वर्ट फिट की अस्थान की ओसकता होती है 100 बकडियों के लिए 60 बाई 20 फिट का बाड़ा बनवाए साथी इस से दुगनी और तिगनी जगा बकडियों के स्वच्छा अनुसार भूम भूम कर भीतर हो बाहर आने जाने के लिए हो बाड़ का फर्स सम्तल साफ सुत्रा होना चाहिये आपको बता दे बाड़े का फर्स बलवाही मिट्टी की सरवत्तम मानी जाती है फर्स बाहर की ओओन मा रखें अंदर की जमीन की सतर बाहर की जमीन से एक फिट उची हो ताकि बाहर का पानी अंदर नाँ आ सके बकडी की घर की छत घास खोस अमबेस्टर या खप्रैल की हो सेड की हाई 10-12 फुट उची होनी चाहिए सर्दियों में विझावन के लिए सूखी घास वो बोड़े के परदे लगा कर बचाओ करनी चाहिए आपको बता दे घर पुल पक्षिम दिसा में होना चाहिए ताकि सूरज की रोशनी घर पर पर कर घर के अंदर पन्पी किटानों का नास कर सके नर्मादा, गाभिंव दुधारू, मेमनों एवं बिमार बकडियों को अलग-अलग रखने हैं तो छोटे छोटे बारे तयार करना चाहिए और मल मुत्र की सफाई का भिसेख ध्यान रखे हैं नियमित समय पर बारे की सफाई फिनाईल से धुलाई करते रहना चाहिए अगर मेरी वीडियो पसंद दैत वीडियो को लाइक करें, सेर करें और ऐसे ही जनकारी के लिए हमारी यूटूब चैनल को सस्क्राइब करें, धन्यवाद